Good morning. कल हमने पढ़ा वायु प्रदूषण के बारे में, आज हम पढ़ेंगे जल प्रदूषण के बारे में। जल प्रदूषण के अंतर्गत किस कारण से जल प्रदूषण होता है, इसे रोकने के उपाय क्या-क्या हैं, जल प्रदूषण से होने वाले दुष्परिणाम है वो क्या-क्या होते हैं, जल प्रदूषण से होने वाली जो बीमारियाँ हैं वो क्या हैं, इन सभी के बारे में है वो आज हम विस्तार पूर्वक है वो चर्चा करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं कि वाटर पॉल्यूशन यानी जल प्रदूषण, जल में जल में होने वाला जो प्रदूषण है वो जल प्रदूषण है वो कहलाता है। जल में कार्बनिक व अकार्बनिक अशुद्धियाँ के कारण जल में होने वाला जो अवांछनीय परिवर्तन होता है उसे जल प्रदूषण है वो कहा जाता है। जल प्रदूषण के कारण हैं वो क्या-क्या होते हैं कि मानव जनित व प्राकृतिक कारणों से है वो जल प्रदूषण है वो होता है। घरेलू अपमार्जक यानी कि सरप, घरेलू अपमार्जक भारत में जल प्रदूषण का ये प्रमुख कारण है। क्यों है ये कारण? क्योंकि अपमार्जक होता है वो जैव अनिम्नीकरणीय होता है। जैव अनिम्नीकरणीय का अर्थ है कि जो इसका जो अपघटन है वो नहीं हो पाता, इस कारण जो अपमार्जक होता है वो जैव अनिम्नीकरणीय होता है, जो कि प्रदूषण को है वो बढ़ावा देता है। दूसरा जो हमारा कारण है वो है उद्योगों से निकला अपशिष्ट भी जल प्रदूषण का प्रमुख कारण है। विभिन्न प्रकार के रसायनों से भी है वो जल प्रदूषण है वो होता है। अम्लीय वर्षा के कारण है वो जल प्रदूषण होता है। ये जो कारण थे मैंने आपको वायु प्रदूषण जब हमने टॉपिक पढ़ा था उसमें भी है वो बताए थे। जल में किए जाने वाले विभिन्न प्रकार के परीक्षणों से भी जो जल प्रदूषण है वो होता है। पेट्रोलियम परिवहन करने वाले जहाज़ों, पाइपलाइन में रिसाव से है वो जल प्रदूषण है वो होता है। ज्वालामुखी जैसे प्राकृतिक घटनाओं से भी है वो जल प्रदूषण है वो होता है। ज्वाल ये जो कारण थे वो वायु प्रदूषण के भी प्रमुख कारण हैं और जल प्रदूषण के भी है वो प्रमुख कारण हैं वो हैं।
jal pardushn की जांच उसमें घुली हुई ऑक्सीजन की मात्रा के आधार पर है वो ज्ञात की जा सकती है। ऑक्सीजन की मात्रा है वो अधिक होगी तो जल शुद्ध होगा, यानी कम दूषित होगा। जब ऑक्सीजन की मात्रा कम होगी तो जल है वो अधिक दूषित होगा, यानी कि जल है वो अशुद्ध होगा। यदि ऑक्सीजन की मात्रा आठ एम जी लीटर से कम हो तो वह जल है वो प्रदूषित होता है। आठ एम जी प्रति लीटर से कम होगी तो जल है वो प्रदूषित होता है। ऑक्सीजन की मात्रा यदि चार एम जी प्रति लीटर से कम है तो जल है वो बहुत ज़्यादा है वो प्रदूषित माना जाएगा जल को। आठ एम जी से कम है तो जल प्रदूषित होता है और चार एम जी प्रति लीटर से कम है तो जल है वो अधिक अशुद्ध होता है, अति प्रदूषित है वो माना जाता है। पानी में ऑक्सीजन की मात्रा अधिक होगी तो पानी शुद्ध होगा। पानी में यदि ऑक्सीजन की जो मात्रा है वो कम होगी तो जल है वो अशुद्ध है वो माना जाएगा। अब हम बात करेंगे जो जल प्रदूषण है उसकी जो विधियां हैं वो दो टाइप की विधियां हैं। एक है बी ओ डी, एक है सी ओ डी। जो जल प्रदूषण को मापने की जो विधियां हैं वो दो हैं, बी ओ डी और सी ओ डी। बी ओ डी का मतलब बायोकेमिकल, ओ का मतलब है ऑक्सीजन, डी का मतलब है डिमांड और सी ओ डी है वो केमिकल ऑक्सीजन डिमांड इन्हें कहा जाता है। बी ओ डी का जो मतलब है वो है जल में घुले हुई कार्बनिक अशुद्धियों का जो अपघटन करने के लिए जीवाणुओं का को आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा है, जीवाणुओं के आवश्यक ऑक्सीजन की जो मात्रा है वो कहलाती है बी ओ डी यानी बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। और सी ओ डी है वो कहलाती है कि जल में घुली हुई कार्बनिक अशुद्धियों का अपघटन करने के लिए पोटेशियम डाइक्रोमेट को आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा है वो कहलाती है सी ओ डी। बी ओ डी में जीवाणुओं को आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा बी ओ डी कहलाती है, जबकि जो सी ओ डी है वो पोटेशियम डाइक्रोमेट को आवश्यक ऑक्सीजन की जो मात्रा है वो कहलाती है सी ओ डी। जो पोटेशियम डाइक्रोमेट का जो सूत्र है ये याद रखना है K two C R two O seven होता है। K two C R two O seven होता है। पोटेशियम डाइक्रोमेट का जो सूत्र है वो होता है। जो सीओडी की जो मात्रा है वो बीओडी से अधिक होती है। सीओडी की मात्रा बीओडी से अधिक है वो होती है। अब हम बात करेंगे जल प्रदूषण से होने वाले दुष्प्रभाव की है, वो बात करेंगे हम अब। जो मृदा प्रदूषण है वो जल प्रदूषण से होने वाला एक महत्वपूर्ण प्रभाव है। वनस्पति पर भी है वो विपरीत प्रभाव पड़ता है। इसके कारण है यानी जल प्रदूषण के कारण अनेक बीमारियाँ हैं वो फैलती है। जलीय परिस्थितियों पर भी है वो विपरीत प्रभाव पड़ता है। जैविक आवर्धन होता है, ये जैविक आवर्धन और सुपोषण होता है, यानी कि जैविक आवर्धन और सुपोषण के बारे में हम आगे पढ़ेंगे कि ये क्या है। जल प्रदूषण से जो होने वाले जो बीमारियाँ हैं वो है टाइफाइड, मलेरिया, हैजा, डेंगू, हेपेटाइटिस और जो हेपेटाइटिस ए और ई है वो जल प्रदूषण से होने वाली जो प्रमुख बीमारियाँ हैं वो है। जो पारे की यानी मरकरी की अधिकता से जल के अंदर मिनीमाटा जो रोग है वो हो जाता है और कैडी कैडमियम की अधिकता से इटाई इटाई रोग है वो हो जाता है। आर्सेनिक की अधिकता से ब्लैक फुट नामक जो रोग है वो हो जाता है। नाइट्रेट ट्रेट की जो अधिकता है जल के अंदर उससे ब्लू बेबी जो सिंड्रोम नामक जो रोग है वो हो जाता है। तांबे की अधिकता से विल्सन नामक जो रोग है वो हो जाता है। भूमिगत जल में फ्लोराइड की अधिकता से फ्लोरोसिस रोग है वो हो जाता है, यानी कि पारे की अधिकता से मिनीमाटा रोग होता है, कैडमियम की अधिकता से इटाई इटाई रोग होता है, आर्सेनिक की अधिकता से ब्लैक फुट रोग होता है, नाइट्रेट की अधिकता से ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक जो रोग है वो हो जाता है। भूमिगत जल में फ्लोराइड की अधिकता से फ्लोरोसिस नामक जो रोग है वो हो जाता है और तांबे की अधिकता से विल्सन नामक जो रोग है वो हो जाता है। जल प्रदूषण से होने वाले ये प्रमुख रोग हैं।
अब हम बात करेंगे कि जैविक आवर्धन यानी बायोमैग्निफिकेशन है वो क्या होता है। जो जल प्रदूषण से होने वाला जो दुष्परिणाम थे इसमें है कि जो जैविक आवर्धन है वो क्या होता है। डीडीटी जैसे रसायनों का एक बार खाद्य श्रृंखला में प्रवेश करने के पश्चात उत्तरोत्तर इनकी जो सांद्रता होती है उसमें वृद्धि होती जाती है। डीडीटी जैसे जो रसायन हैं उनका एक बार है वो खाद्य श्रृंखला, खाद्य श्रृंखला का मतलब है कि एक को पोषण मिलने के बाद दूसरे जो उत्पाद हैं उन्हें पोषण है वो मिलता जाता है, इनकी सांद्रता होती है उसमें वृद्धि है वो होती जाती है। अब हम बात करेंगे सुपोषण के बारे में कि सुपोषण है वो क्या होता है। जल में कार्बनिक पदार्थों की अधिकता से शैवाल शैवाल तेजी से वृद्धि करते हैं कार्बनिक पदार्थों की अधिकता से, जबकि अन्य जो जलीय जीवों पर है वो विपरीत प्रभाव पड़ता है। घरेलू अपमार्जक में फॉस्फेट एवं नाइट्रेट के कारण शैवाल जल में तेजी से वृद्धि करते हैं, जिसे शैवाल प्रस्फुटन एल्गी ब्लूम है वो कहा जाता है। जो सुपोषण है वो होता है जिसमें शैवाल है वो तेजी से वृद्धि करते हैं, जिसके कारण जो जलीय जीव होते हैं उन पर विपरीत प्रभाव पड़ता है, इसे कहते हैं सुपोषण। जो घरेलू अपमार्जक है वो जल प्रदूषण का प्रमुख कारण क्यों है? क्योंकि इसके अंतर्गत क्या होते हैं, फॉस्फेट और नाइट्रेट के कारण जो शैवाल है वो तेजी से वृद्धि करते हैं, इस कारण जो इसे है वो शैवाल प्रस्फुटन एल्गी ब्लूम है वो कहा जाता है। अब जल प्रदूषण को जो रोकने के उपाय हैं वो क्या हैं कि जो हमारा जो घरेलू अपशिष्ट पदार्थों के निकास की है वो उचित व्यवस्था है वो करनी चाहिए। उद्योगों से निकले रसायन युक्त अपशिष्ट को सीधा नदियों में न छोड़ा जाए। परमाणु अपशिष्ट का उचित प्रबंधन करना चाहिए। जल में शुद्धिकरण की विधियों को अपनाना चाहिए। जल शुद्धिकरण के है वो तीन चरण हैं, कौन कौन से हैं? बर्तनों में सबसे पहले क्या है कि बर्तनों में भरना, जिसके कारण है जो अनावश्यक जो पदार्थ हैं वो नीचे बैठ जाते हैं। एक है, दूसरा जो है जीवाणुओं से उपचार, जीवाणुओं से है वो उपचार करना चाहिए। तीसरा है रसायन से उपचार।
यानी रासायनिक जो पदार्थ हैं उनसे है वो उपचार है वो किया जाना चाहिए। अब हमारे जो चरण हैं, जो जल शुद्धिकरण के जो चरण हैं, उन्हें हम विस्तार से पढ़ते हैं कि फर्स्ट जो चरण है इसके अंतर्गत क्या है, अशुद्ध जल को बड़े बड़े कुंडों में भर दे भर दिया जाता है। कुछ समय तक पानी पड़ा रहने के बाद उसमें जो घुले हुए ठोस पदार्थ की जो अशुद्धियाँ हैं वो नीचे पैंदे के अंदर है वो बैठ जाती है। ये हुआ हमारा फर्स्ट चरण। सेकंड चरण है उसके अंतर्गत क्या होता है कि फर्स्ट चरण से गुजरने के बाद पानी को अगले कुंड में लाया जाता है। इस चरण में विभिन्न जीवाणुओं की सहायता से कार्बनिक अशुद्धियों का है वो अपघटन किया जाता है। फर्स्ट चरण में तो पहले पानी को है वो भरा जाता है, अशुद्ध पानी को जो ठोस अशुद्धियाँ थी वो नीचे पैंदे में बैठ गई। फिर पैंदे के अंदर बैठने के बाद जो अशुद्धियाँ थी उसके अंदर जीवाणुओं की सहायता से कार्बनिक जो अशुद्धियाँ हैं उनका अपघटन किया। ये था सेकंड चरण। थर्ड चरण के अंतर्गत क्या क्या कि दूसरे चरण से प्राप्त पानी को बर्तनों में भरा जाता है। इस चरण में विभिन्न रसायनों की सहायता से अशुद्धियों का जो अपघटन है वो किया जाता है। ये किया किसके माध्यम से जाता है? फिटकरी के माध्यम से, पोटेशियम परमैंगनेट के माध्यम से, पोटेशियम डाइक्रोमेट के माध्यम से, इनके माध्यम से है वो जो जल की अशुद्धियाँ हैं उन्हें दूर किया जाता है। अब हम जो गंगा नदी है उसकी जो जल प्रदूषण से मुक्त करने की जो शुरुआत है वो उन्नीस सौ पिचासी में गंगा नदी को बचाने के लिए गंगा कार्य परियोजना है उसकी शुरुआत है वो की गई और 2016 के अंतर्गत है स्वच्छ गंगा भारत मिशन की है वो शुरुआत की गई। तो आज हमने पढ़ा जल प्रदूषण के कारण क्या क्या हैं, इसके जल प्रदूषण को जो मापने की जो विधियाँ हैं वो क्या क्या थी, बीओडी और सीओडी के बारे में पढ़ा, जल प्रदूषण से होने वाले दुष्परिणामों के बारे में आज हमने पढ़ा, इनसे होने वाली बीमारियों के बारे में हमने पढ़ा और जो जल प्रदूषण के जो चरण हैं किस प्रकार है वो जल को है वो शुद्ध किया जाता है, इन सभी के बारे में है वो हमने बात की। तो इसी अब हम जो कल की क्लास है उसमें पढ़ेंगे ध्वनि प्रदूषण के बारे में।